मेरे पास में ये एक तीन ampere double socket USB charger है और दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। लगा लिया है और जब मैं इस पर कोई फ़ोन लगाता हूं तो देखिए ये चार्ज नहीं होता है। यही इसमें प्रॉब्लम है। अगर हम इसकी पावर ऑन करते हैं तो देखिए इसमें पावर आ रही है, लेकिन ये चार्जिंग जो है वो बिल्कुल भी नहीं कर रहा है। यही इसमें प्रॉब्लम है। तो दोस्तों आज हम लोग इसी को रिपेयर करेंगे और देखेंगे कि इसमें क्या दिक्कत होती है और इसे कैसे रिपेयर करते हैं। दबा करके ओपन कर लेना है इस तरह से, ये अलग हो जाता है। देखिए दोस्तों ये इसका सर्किट है और आप देख पा रहे हैं कि ये इसका कैपेसिटर फूला हुआ है। दोस्तों हो सकता है इसका ब्रिज रेक्टिफायर भी ख़राब हो। चलिए हम इसको चेक करके देख लेते हैं। सबसे पहले इन दोनों प्रिंटों पर इसके देखेंगे कि क्या कंटिन्यूटी आ रही है। देखिए बिल्कुल भी नहीं आ रही है। अब मैं इस रेजिस्टेंस से इसे आगे देखता हूं तो दोस्तों यहाँ भी कोई कंटिन्यूटी नहीं है। अब मैं इसको ब्रिज रेक्टिफायर पर देख लेता हूं, यहाँ पर भी कोई कंटिन्यूटी ये नहीं दिखा रहा है। दोस्तों इसके आगे कंटिन्यूटी आ रही है, इसका मतलब दोस्तों ये हो सकता है कि इसकी ये रेजिस्टेंस भी ख़राब है। फिलहाल मैं ये रेजिस्टेंस चेंज कर देता हूँ और इसके बाद इसको मैं एक मेन लीड से लगाकर देखता हूँ। दोस्तों ये रेजिस्टेंस इसकी ख़राब है, चलिए हम इसकी जगह पर दूसरी रेजिस्टेंस लगा देते हैं। ठीक है, तो मैं ये वाली रेजिस्टेंस जो है वो लगा देता हूँ। इसका कैपेसिटर भी चेंज कर देंगे। चलिए पहले मैं इसको मेन लीड में लगा लेता हूँ और इसको चेक करके देखते हैं। दोस्तों इसके दोनों प्रिंट लगा लिए हैं। चलिए अब मैं इसको पावर में लगाकर देख लेता हूँ। दोस्तों इसको पावर में लगा दिया है और आप देख पा रहे हैं कि इसमें पावर जो है वो आ गई है। चलिए हम इसके वोल्टेज भी चेक कर लेते हैं। दोस्तों इसमें 5.4 वोल्ट आ रहे हैं। इसका मतलब यही है कि ये चार्जर बिल्कुल ओके है, बस इसका कैपेसिटर जो है ये फूला हुआ है, हम इसको भी चेंज कर देते हैं। इसमें कैपेसिटर 4.7 यूएफ 400 वोल्ट का है, तो हम इसमें यही कैपेसिटर लगा देते हैं। दोस्तों हमें ये ध्यान रखना है कि ये इसका माइनस का प्रिंट है ये वाला, तो हमें ये माइनस वाला प्रिंट जो है वो हमें इस ब्लैक साइड में ही रखना है। ठीक है, इसी तरीके से ये कैपेसिटर को लगाया जाता है, इसमें माइनस प्लस होता है।
दोस्तों चार्जर बिल्कुल कंप्लीट है। चलिए मैं इसको फटाफट से बंद भी कर देता हूँ। दोस्तों चार्जर बिल्कुल ओके है। अब हम इसको लाइट में लगा देते हैं और देखते हैं कि फ़ोन चार्ज होता है या नहीं। और दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि चार्जिंग जो है इसमें आ गई है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आप अपने यूएसबी चार्जर को या फिर कोई सा भी चार्जर हो आपका, आप हर चार्जर को इस तरह से चेक और रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको बहुत पसंद आया है। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर सेलेक्ट कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।